एक समय की बात है, जंगल में एक मजदूर मुर्गा रहता था जिसका नाम रामू था रामू बहुत महनती और समय पर पुषने वाला मुर्गा था वह हर दिन सूरज निकलते ही काम करने के लिए निकल जाता था जंगल में एक बार अचानक बाढ़ आई और पानी उठने लगा जल बढ़ते बढ़ते जंगल में बहने लगा और सभी जानवर परेशान हो गए रामू ने देखा कि उनके दोस्त भूख से पीडित हो रहे हैं तो उसने तुरंत सोचा कि उन्हें कुछ मदद करनी चाहिए रामू ने अपनी मेहनत और सामर्थ्य का इस्तेमाल करके उनके लिए खाना ढूंधाने का प्रयास किया वह उच्चतम पेड़ों पर जाकर खाने की खोज में था बाड के कारण लंबी डगरों को पार करना मुश्किल था लेकिन रामू निरंतर मेहनत करता रहा और अपने लक्षे की तरफ बढ़ता रहा अंत में उसे एक पेड़ पर एक साक्षातकार मिला वहां उसे एक बड़ा आखिरी रोटी का टुकडा मिला रामू खुशी से उस रोटी को अपने दोस्तों के पास ले गया उनके दोस्तों ने खाना खाया और उसके बाद वे सभी रामू को धन्यवात दिया इस घटना से सभी जानवरों ने सीखा कि जब हम एक दूसरे की मदद करते हैं और साजह करते हैं तो विपदाओं का सामना करना आसान हो जाता है रामू की मेहनत और संघर्ष ने सभी को प्रेरित किया कि हमेशा दूसरों की मदद करें और सहयोग करें चाहे कितनी भी मुश्किलाएं हो